नमस्कार सर, मेरा नाम राजू है। मान लीजिए कि NJ mutual fund में आप पैसा इन्वेस्ट करते हैं, इस ऐप के थ्रू करते हैं, तो njindiaonline.ke website को आपको लॉगिन करना है। सेम आईडी पासवर्ड है जो आप एनजे वेल्थ के ऐप में लॉगिन करते हैं, सेम आईडी पासवर्ड से लॉगिन करना है। यहाँ सर्किल को टच करना है, उसके बाद प्रोफाइल को टच करना है। प्रोफाइल में टच करने के बाद मान लेते हैं कि आपका नॉमिनी डिटेल्स में कुछ गलत है, आपने कुछ और भरा था, वहां पे कुछ स्पेलिंग मिस्टेक है, या फिर दो नॉमिनी में वाइफ और मदर को आप 50-50% करना चाहते हैं, कुछ भी मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं नॉमिनी डिटेल्स में, पहले से नॉमिनी है लेकिन आप उसमें कुछ भी मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको सबसे लास्ट वाला जो लाइन है ऑनलाइन रिक्वेस्ट सबमिशन, इसको आपको टच करना है। टच करने के बाद इस ऐड के बटन को टच करना है। ऐड करने के बाद यहाँ डॉक्यूमेंट सिलेक्शन है, यहाँ पे आप देखेंगे nominee addition form, nominee modification form. आपको मॉडिफिकेशन में जाना है। यदि आपका नॉमिनी नहीं दिखा रहा है तो एडिशन फॉर्म में जाएंगे, लेकिन दिखा तो रहा है पर कुछ गलत है, कुछ गड़बड़ है उसमें, या फिर मॉडिफाई करना है, चेंज करना है नाम को, तो आप नॉमिनी मॉडिफिकेशन फॉर्म में जाएंगे। इस फॉर्म में जब जाएंगे तो यहाँ पे आपको एक फॉर्म मिल जाएगा पीडीएफ का, नॉमिनी मॉडिफिकेशन फॉर्म। इसको आप डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करने के बाद ये पीडीएफ आ जाएगा। यहाँ आपको डीपी आईडी और क्लाइंट आईडी नजर आ रहा है। ये 8 डिजिट इधर लिखना है, 8 डिजिट इधर लिखना है। प्रोफाइल में जब आप जाएंगे, प्रोफाइल में डीमेट अकाउंट नंबर लिखा हुआ है 16 डिजिट का, 8 डिजिट इधर लिखना है, 8 इधर लिखना है। यूसीसी वही है जो आपका user id है, एनजे वेल्थ ऐप में जो लॉगिन करते हैं या फिर जो इस वेबसाइट में आपने लॉगिन किया 5-6 डिजिट का नंबर, उसको यूसीसी बोलते हैं, यूनिक क्लाइंट कोड बोलते हैं। यहाँ पे आप अपना नाम लिखेंगे, सेकेंड होल्डर और थर्ड होल्डर को आप ब्लैंक कर देंगे। नॉमिनेशन मॉडिफिकेशन में आप मॉडिफिकेशन को टिक करेंगे। एग्जिस्टिंग डिटेल्स जो भी है, मदर है, वाइफ है, जो भी है, गलत है, जो भी है वो लिखना है। न्यू डिटेल्स में आपको न्यू जैसा चाहते हैं वो लिखना है। फिर आपको फर्स्ट होल्डर पे साइन करना है, सेकेंड और थर्ड को ब्लैंक रखना है, सिर्फ फर्स्ट होल्डर पे साइन करना है। ये फॉर्म भरने के बाद दूसरा पेज है, दूसरे पेज में नॉमिनेशन का डिटेल्स फिर से लिखेंगे। 100% देना चाहते हैं तो 100% देंगे। दो बच्चे को नॉमिनी बनाना चाहते हैं तो 50-50 करके रखेंगे। तीन बच्चे हैं, तीनों को बराबर बराबर देना है तो यहाँ 33 33 33 लिखेंगे। नॉमिनी के साथ आपका क्या रिलेशन है, मदर फादर सन डॉटर, वो लिखेंगे। एड्रेस लिखेंगे उनका, टेलीफोन नंबर, ईमेल आईडी लिखेंगे। ये 8 और 9 कॉलम तभी भरना है जब नॉमिनी माइनर हो, 18 साल से नीचे हो। उसके बाद जो ये कॉलम आ रहा है 10 11 12, ये तभी है जब नॉमिनी माइनर हो। इस दोनों फॉर्म को भरने के बाद यहाँ ऑनलाइन रिक्वेस्ट सबमिशन में जाना है। फिर से यहाँ से आपने डाउनलोड किया था उसी फॉर्म को जो प्रिंट आउट निकाल के सारा डिटेल्स भरा था, यहाँ पे आपको अपलोड कर देना है। जब आप सबमिट करेंगे, सबमिट करने के बाद नेक्स्ट एक विटनेस का नाम लिखना पड़ेगा, उनका ईमेल आईडी लिखना पड़ेगा और सबमिट करने के बाद उस विटनेस के पास एक ईमेल का लिंक जाएगा, उसको वो वेरीफाई कर देंगे तो आपका नॉमिनेशन यहाँ पे अपडेट हो जाएगा। इसी तरह NJ mutual fund के बारे में आपके पास कुछ और क्वेरी है, आप पहले से इन्वेस्ट कर रहे हैं पर आपका एडवाइजर आपको हेल्प नहीं करते हैं, तो आप मेरे नंबर 9929641265 पे व्हाट्सएप करके म्यूचुअल फंड रिलेटेड कोई भी हेल्प ले सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.